SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। जोधपुर के संभागीय आयुक्त डॉक्टर समित शर्मा ने स्पेशल टीम के साथ जेडीए का अचानक निरीक्षण किया। इसमें 310 अधिकारियों, कर्मचारियों में से मात्र एक चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी व एक गार्ड उपस्थित मिला। इसके बाद विलंब से आने वाले सभी अधिकारियों, कर्मचारियों को चेतावनी दी गई। जेईई मेंस, नीट और एनडीए परीक्षाओं को देखते हुए कोटा श्रीगंगानगर एवं झालावाड़ सिटी श्रीगंगानगर परीक्षा स्पेशल ट्रेनें चलाई जाएगी। परीक्षा special Kota Sriganganagar superfast express 4 से 14 सितंबर तक प्रत्येक सोमवार, मंगलवार, शुक्रवार एवं शनिवार को कोटा से शाम पाँच बीस बजे चलेगी और अगले दिन सुबह नौ पचास बजे श्रीगंगानगर पहुंचेगी। इसी प्रकार श्रीगंगानगर कोटा सुपरफास्ट परीक्षा स्पेशल 6 से 13 सितंबर तक प्रत्येक सोमवार, गुरुवार, शुक्रवार व रविवार को चलेगी। श्रीगंगानगर से 6 बजे रवाना होगी, जो अगले दिन सुबह दस पाँच पे कोटा पहुंचेगी। सीनियर डीसीएम जितेंद्र मीना ने बताया कि श्रीगंगानगर से सप्ताह में चार दिन छह बजे चलने वाली यह ट्रेन रात में ग्यारह बीस बजे बीकानेर पहुंचेगी। यहां से ग्यारह तीस बजे कोटा के लिए रवाना होगी। जयपुर सुबह पाँच पचपन बजे पहुंचेगी। इसी तरह मंगलवार, बुधवार व शनिवार को शाम साढ़े पाँच बजे श्रीगंगानगर से रवाना होने वाली ट्रेन रात ग्यारह बीस बजे बीकानेर पहुंचेगी। वापसी में झालावाड़ से बुधवार, गुरुवार व रविवार को चलने वाली ट्रेन सुबह चार बीस बजे बीकानेर पहुंचेगी। जोधपुर के डांगियावास थाने के 24 पुलिसकर्मियों ने कोरोना से जंग जीत ली है। हथियार तस्करी में गिरफ्तार एक आरोपी के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद संक्रमित होने वाले डांगियावास थानाधिकारी लीलाराम और थाने के 23 अन्य पुलिसकर्मी अब स्वस्थ हो गए हैं। 14 दिन तक क्वारंटीन रहने के बाद सभी को डिस्चार्ज कर दिया गया है। बीकानेर जिले के समस्त धर्मस्थल 7 सितंबर से खोल दिए जाएंगे। जिला कलेक्टर नमित मेहता ने धर्म गुरुओं के साथ बैठक के बाद कहा कि राज्य सरकार द्वारा जारी किए गए निर्देशों के अनुसार धर्मस्थल खोले जाने के बाद कोरोना एडवाइजरी की अनुपालना की जिम्मेदारी धर्मस्थल संचालकों की रहेगी। दर्शन, प्रार्थना, पूजा पाठ आदि के दौरान आने वाले लोगों में आपसी संपर्क न हो, यह सुनिश्चित करने के साथ साफ सफाई के संबंध में भी एहतियात बरतनी होगी। जोधपुर शहर में आकाशीय बिजली गिरने से एक महिला की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार गुड़ा बिश्नोईन गांव में अपने घर के बाहर बाड़े में काम कर रही बुजुर्ग महिला मीरा देवी पर आकाशीय बिजली गिर गई। इससे उसकी मौत हो गई। आकाशीय बिजली गिरने से आसपास का एरिया भी जल उठा। वहीं लोहावट कस्बे में भी बिजली गिरने की घटना हुई है। इस हादसे में छह लोग झुलस गए, जिनमें महिलाएं एवं बच्चे शामिल हैं। जोधपुर नगर निगम ने बिना अनुमति निर्माण कार्य करवाने पर दो बिल्डिंग को सीज करने की कार्रवाई की। निगम आयुक्त सुरेश कुमार ओला ने बताया कि शहर के शोभावतों की ढाणी क्षेत्र में और नागौरी गेट रोड पर निगम की बिना अनुमति के बहुमंजिला इमारत बनाने के मामले सामने आए। इन पर इन बिल्डिंगों को सीज करने की कार्रवाई की गई।
जोधपुर के जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह ने जिले के विकास अधिकारियों की कलेक्ट्रेट सभागार में बैठक लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। जिला कलेक्टर ने मुख्य रूप से नरेगा के कार्यों में समयबद्धता व गुणवत्ता को पूरा ध्यान रखने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि कोरोना की विषम परिस्थितियों में लोगों के जीवन के साथ साथ उनकी आजीविका की रक्षा करना भी आवश्यक है। इसके तहत मजदूरों को आर्थिक संबल देने के लिए नरेगा के अंतर्गत आने वाले कार्यों को गुणवत्तापूर्ण एवं समय पर पूर्ण करवाया जाए। जोधपुर नगर निगम में दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के अंतर्गत स्वरोजगार ऋण कार्यक्रम के तहत स्वीकृत ऋण की स्वीकृति पत्र लाभार्थियों को प्रदान किए गए। नगर निगम दक्षिण आयुक्त सुरेश कुमार ओला, नगर निगम उत्तर आयुक्त रोहिताश सिंह तोमर, केनरा बैंक शाखा प्रबंध अनिल गोयल ने लाभार्थियों को ऋण स्वीकृति पत्र दिए। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की पहल पर प्रदेश में कोरोना संक्रमण के गंभीर रोगियों के इलाज के लिए शुरू की गई प्लाज्मा थेरेपी के लिए लोग आगे बढ़कर प्लाज्मा डोनेट कर रहे हैं। कोरोना संक्रमण की रोकथाम और जीवन रक्षा के लिए जिला प्रशासन के मिशन जीवन रक्षा के तहत तीन व्यक्तियों ने मथुरादास माथुर अस्पताल में प्लाज्मा डोनेट किया है। रोटरी क्लब ऑफ जोधपुर संस्कार की ओर से पांच जरूरतमंदों को साइकिल उपलब्ध करवाई गई। क्लब के अध्यक्ष मनीष सांखला व सचिव राखी वर्मा ने बताया कि कोरोना के चलते अनेक गरीबों को आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में क्लब के पदाधिकारियों ने गरीब बस्ती में सर्वे कर जरूरतमंद पांच जनों को निःशुल्क साइकिल उपलब्ध कराई ताकि वे अपने रोजमर्रा के कार्य के साथ रोजगार सृजन में इसका उपयोग कर सकें। जोधपुर विकास प्राधिकरण के अतिक्रमण निरोधक दस्ते ने ग्राम गंगाना में झंवर रोड पर कार्यवाही करते हुए अवैध रूप से चल रहे दुकानों के निर्माण कार्य को बंद करवाया। मुख्य प्रवर्तन नियंत्रक एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक नाजिम अली ने बताया कि कार्यवाही के दौरान प्रवर्तन निरीक्षक संतोष पवार, पटवारी पश्चिम अमृतलाल गुर्जर मय प्राधिकरण दस्ता मौजूद रहा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।